हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका easy online trick and mix up knowledge YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम आईआरसीटीसी की वेबसाइट के ज़रिए या आईआरसीटीसी की एप्लीकेशन के ज़रिए रेलवे का ticket kaise book कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप सब तो जानते ही हैं कि अभी कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है और अभी जो नॉर्मल और लोकल ट्रेनें पहले चला करती थी वो सारी ट्रेनें बंद हो चुकी है और सिर्फ और सिर्फ कोविड नाइन्टीन स्पेशल ट्रेनें चल रही है। तो इसको हम घर से ही चेक कर सकते हैं ऑनलाइन कि कब कौन सी ट्रेन available है, कौन से स्टेशन से जा रही है, कौन से स्टेशन पे रुकेगी और कब कितनी ट्रेन available है, ट्रेनों में सीट available नहीं है या है। तो ये सारी जानकारी हम घर बैठे ही देख सकते हैं और ticket भी बुकिंग करा सकते हैं। तो इसी की जानकारी मैं आज आपको देने वाली हूँ। तो इसके लिए आपको मेरी वीडियो अंत तक देखनी होगी। और फ्रेंड्स, आप सब मेरे चैनल पे नए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ लाल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, बाजू में जो घंटे का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें, इससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और आप सब मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से confirmtkt जो आईआरसीटीसी का ही एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप डायरेक्ट डाउनलोड करना चाहें तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये ऐप है confirmtkt, इसको डाउनलोड देखिए पूरा डाउनलोड हो चुका है और इसको अब मैं ओपन कर लेती हूँ। ऐप को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको इसमें एक user ID और password क्रिएट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप टिकट बुकिंग करा सकते हैं। तो आप अभी इसमें प्रोफाइल पे आ जाइए। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद क्रिएट आईआरसीटीसी अकाउंट ये है, इसमें क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे सबसे पहले आपको एक आईआरसीटीसी user ID चूज़ करना है। उसके बाद फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आप मेल है फीमेल है वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ भरनी है, सिलेक्ट कर सकते हैं आप। उसके बाद आप अपना ऑक्यूपेशन सिलेक्ट कर सकते हैं, आप स्टूडेंट है, प्राइवेट में जॉब कर रहे हैं या गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, अदर्स है, कोई भी ऑप्शन आप इसमें से सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन के कुछ और प्रोसेस फॉलो करने हैं यानी फिलअप करने हैं। तो आप यहाँ पे देखिए लैंग्वेज सिलेक्ट कर लीजिए अपने हिसाब से। और उसके बाद इसमें जो यहाँ पे जैसे कि दिख रहा है कि सिक्योरिटी क्वेश्चन, इसमें से आप चूज़ कर सकते हैं। तो ये ऑप्शनल होते हैं, इसको आप करना चाहे तो करें वरना ऐसे ही रहने दें। उसके बाद आप लैंग्वेज सिलेक्ट कर लीजिए और इसमें आपको अपना लोकेशन के लिए पिन कोड डालना है, जो भी आपका पिन कोड हो उसे दर्ज कर ले। जैसे ही आप पिन कोड डालेंगे तो आपका डिस्ट्रिक्ट स्टेट के साथ और जिस एरिया का पिन कोड है उसका लोकेशन आपको आ जाएगा। इसके बाद आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दे। इसके बाद आपको ऊपर में एक मोबाइल नंबर का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर भर दीजिए और पिन कोड के नीचे होम एड्रेस का ऑप्शन है, वहाँ पे आप अपना होम का एड्रेस भर दीजिए और उसके बाद आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते ही आपका user ID का प्रोसेस शुरू हो जाएगा और आपकी user ID क्रिएट होके और सामने शो हो जाएगी। देखिए अकाउंट का क्रिएटिंग प्रोसेस में है, प्रोसेसिंग हो रहा है। इसको कंटिन्यू कर दीजिए, कुछ वक्त लेगा और थोड़ा स्लो नेट की प्रॉब्लम है इसके लिए, और कुछ वक्त के बाद आपकी user ID क्रिएट हो जाएगी। User ID क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद आप इसमें फिर से होम पे आ जाइए। होम पे आ जाने के बाद आपको सबसे ऊपर दिखेगा सर्च आईआरसीटीसी ट्रेन टिकट, जो कि यहाँ से दिख रहा है। तो इसमें आप यहाँ से फ्रॉम और टू ये स्टेशन आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं एक डेमो दिखाना चाहती हूँ तो सपोज़ मुझे सूरत से भागलपुर जाना है तो यहाँ फ्रॉम पे क्लिक करके इसमें से हम यहाँ पे सबसे ऊपर है सर्च, यहाँ पे हम अपना स्टेशन का नाम दर्ज करेंगे। और यहाँ टू पे भी ठीक वैसे ही जहाँ पे हमें उतरना है वहाँ का एक स्टेशन का नाम हम भर देंगे। मैंने भागलपुर भर दिया है। और हम किस डेट को बुकिंग कराना चाहते हैं तो इसके लिए आप इसमें डिपार्ट ऑन, ये जो डेट दिख रही है थर्टी अक्टूबर सैटरडे, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे मंथ वाइज है, कौन से मंथ में कितनी डेट को आपको टिकट बुकिंग कराना है उसका आप कर सकते हैं। सपोज़ आपने किसी एक डेट पे क्लिक कर लिया और उस डेट पे ट्रेन का अराइवल नहीं हुआ तो वहाँ पे नो का मैसेज आ जाएगा। जैसे मैं नवंबर में सोलह तारीख सिलेक्ट करती हूँ और उसके बाद बुक टिकट पे क्लिक कर देना है। उस दिन के लिए ट्रेन नहीं है तो इसके लिए आपको ऊपर में मैसेज दिख रहा है यहाँ पे, sorry there are no train running on this route on Monday सोलह नवंबर, यानी कि सोलह नवंबर का जो डेट मैंने सिलेक्ट करा है उस दिन वो ट्रेन नहीं है।
यहाँ पे नीचे उसकी सोलह तारीख के पहले की और बाद की डेट भी शो हो चुकी है, जैसे कि चौदह तारीख को उस रूट पे ट्रेन है और उसके बाद सत्रह को है। तो इस तरह से आपको किस डेट को वो ट्रेन available है, किस एक डेट को सिलेक्ट करके उसके आगे पीछे की डेट आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैं सत्रह नवंबर दिख रहा है तो मैं सत्रह नवंबर का सिलेक्ट करती हूँ। इस पर क्लिक कर देना है डेट पे, डिपार्ट ऑन डेट, और यहाँ पे नवंबर में सत्रह नवंबर पे क्लिक कर दिया। अब इसमें मुझे बुक टिकट पे क्लिक करना है। यहाँ पे हमको दिखेगा second sitting, sleeper coach, third AC. तो हम इसमें से किसमें बुकिंग कराना चाहते हैं, जैसे कि ये ट्रेन स्लीपर कोच में अगर बुकिंग कराना हो तो आपको दिख रहा है वो ट्रेन कब कब अराइवल है उस रूट पे। सत्रह नवंबर, इक्कीस नवंबर, चौबीस नवंबर, अट्ठाईस नवंबर, एक दिसंबर, पाँच दिसंबर। आप इसे ज़्यादा का भी देख सकते हैं, जहाँ पे नीचे दिख रहा है फोर मंथ कैलेंडर, इस पर क्लिक करके आप अगर दूसरे तीसरे महीने में जाना चाहे तो भी पूरी डिटेल आपको चार महीने की इसमें दिखेगी। इस पर क्लिक कर लीजिए। देखिए यहाँ पे ये अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है, तो आपको अक्टूबर से ही आप अगर नीचे डेट देखते जाइए, पाँच नवंबर, छः नवंबर, यहाँ से आपको नवंबर के बाद और भी दिसंबर के भी ट्रेन की डेट आएगी। इस तरह से आपको चार महीने की पूरी डेट के साथ शो हो जाएगी। अब उसमें सीट available है कि नहीं ये चेक करने के लिए आपको जैसे कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को सेकेंड सीटिंग में अगर देखें, यहाँ पे देखिए G N W L one seventy two और डब्ल्यू एल फोर्टी वन, यानी बुकिंग कराने के लिए ये वन सेवेंटी टू वा सीरियल नंबर है और इसमें फोर्टी वन वेटिंग चल रहे हैं। यानी हम अगर बुक कराएंगे तो हमारा नंबर आएगा वेटिंग लिस्ट में फोर्टी टू पे। और आजकल जो है वेटिंग लिस्ट कंफर्म हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, क्योंकि वेटिंग लिस्ट वाले को ट्रेन में जाने की परमिशन नहीं है, सिर्फ confirm tkt पे ही आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो इसके लिए ट्रेन का अवेलेबिलिटी स्टेटस चेक करने के लिए आप और नीचे आ जाइए। हमने सत्रह नवंबर सिलेक्ट करा था तो सत्रह नवंबर का देख लेते हैं। सत्रह नवंबर को आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पे वन फोर्टी नाइन वेटिंग लिस्ट है। तो इसमें हम अगर बुकिंग कर ले तो कंफर्म हो भी सकता है। अगर कंफर्म नहीं हुआ तो पैसे आपको, आप टिक-, टिकट ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगी। बुकिंग कर लिया है पहले और कंफर्म नहीं हुआ तो टिकट ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाती है। हम खुद से भी कैंसिल करा सकते हैं और पैसे जो है अपने अकाउंट में रिफंड मिल जाएंगे। तो और अब हम नीचे चलते हैं, देखते हैं ट्रेन कब available है।
देखिए, इसमें 8 दिसंबर को दिखा रहा है, ये मैं आपको एक डेमो ही दिखा रही हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे available लिखा है तो इसमें स्लीपर कोच में हम सर सर्च कर रहे थे तो इसमें सीट available है। तो यहाँ पे आपको टिकट बुकिंग करने के लिए इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको इसका फेयर दिख जाएगा, कितना फेयर है। फिर आपको बुक नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी आईआरसीटीसी जो है user ID शो हो जाएगी और उसके बाद डेट के साथ आ जाएगा। यहाँ पे आपको जिस भी व्यक्ति का आप टिकट बुक कराना चाहते हैं इसका उनका नाम दर्ज कर ले। मेल फीमेल आप सिलेक्ट कर सकते हैं, उनका एज भरना है। उसके बाद बर्थ प्रेफरेंस, यहाँ से आप आपको ट्रेन में सीट कैसी चाहिए, साइड विंडो साइड लोअर चाहिए, ऊपर बर्थ चाहिए, मिडल चाहिए, लोअर चाहिए, कौन सा सीट चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको कोई भी एनी सीट चल जाएगी तो आप नो प्रेफरेंस पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इंडिया तो ऑटोमेटिकली आता ही है। उसके बाद उस डिटेल को आपको सेव कर लेना है। डिटेल भरने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिलेगा, जिस पे आप पीएनआर स्टेटस वगैरह देखना चाहते हैं तो वही मोबाइल नंबर आप दर्ज कर ले। ईमेल आईडी ऑटोमेटिकल आपकी user ID वाली ही शो हो जाएगी। और पैसेंजर डेस्टिनेशन एड्रेस यानी पैसेंजर का जहाँ उतरना है जिस रेलवे स्टेशन पे, वहाँ का पिन कोड यहाँ डालना है। उसी स्टेशन का मतलब वहाँ का जहाँ उतरना चाहते हैं, जहाँ जाना चाहते हैं वहाँ का एड्रेस यहाँ पे भरना है। और उसके बाद नीचे आ जाना है आपको। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, pay no charges when ticket is cancel, यानी मैंने वन टिकट बुकिंग का सिलेक्ट करा है तो वन टिकट के पेमेंट आपको रिफंड मिल जाएगी। और हमें कोई भी टिकट का कैंसिल करने के बाद कोई भी चार्ज अगर नहीं चाहिए तो हम इन दोनों में से अपने हिसाब से ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मुझे वन पर्सन के साथ और भी दो पैसेंजर, तीन पैसेंजर्स का ऐड करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। तो एक मैं आपको डेमो दिखा देती हूँ। इसमें दो ऑप्शन है, ऐड चाइल्ड यानी फोर इयर्स के नीचे और फोर इयर्स के ऊपर जिनकी एज है उनका आप ऐड एडल्ट में डिटेल भर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे चार पैसेंजर की डिटेल ऐड कर ली है। उसके बाद mobile number, pin code, address सब डाल दिया है। और उसके बाद नीचे कैंसलेशन में पहला ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया है। सारी डिटेल भरने के बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर लेना है।
प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे चारों ticket के जो फेयर है वो ऐड हो के आ चुका है। थ्री फोर सेवन थ्री उसका फेयर हो रहा है और आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड या क्रेडिट कार्ड सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। Debit card, ATM card, credit card, UPI, यहाँ पे आप पेटीएम, एम आई पे या नेट बैंकिंग, इनमें से बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। इनमें से किसी भी ऑप्शन से आप इनका पेमेंट कर सकते हैं। आपको जो भी डेबिट कार्ड से या पेटीएम के थ्रू करना हो तो आप उसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं डेबिट कार्ड का डिटेल भर के फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देती हूँ। पेमेंट का प्रोसेस चल रहा है। आपके रजिस्टर मोबाइल पे पेमेंट करने के लिए, कंफर्म करने के लिए एक ओटीपी आएगा जिसको यहाँ पे एंटर करना है। जैसे ही पेमेंट सक्सेस हो जाएगा तो वैसे ticket का बुकिंग हो जाएगा और बुकिंग होने के बाद आपको स्क्रीन पे इस तरह से ticket दिखाई देने लगेगी। यहाँ पे पैसेंजर, जैसे मैंने चार पैसेंजर का एक साथ बुकिंग किया था तो यहाँ पे लिखा जाएगा चार पैसेंजर। ये पीएनआर स्टेटस है जिससे हम चेक कर पाएंगे कि ticket कंफर्म हो चुका है या नहीं। यहाँ पे जैसे मैंने सूरत से भागलपुर किया तो सूरत से भागलपुर दिखा रहा है, थर्टी थ्री हॉर्स पाँच मिनट, पूरी ticket की डिटेल आ जाती है यहाँ पे। तो इस तरह से आप confirm tkt app use करके, जो आईआरसीटीसी का ही ऐप है उसे यूज़ करके ticket का बुकिंग खुद ही कर सकते हैं। और इसके बाद इसको ticket को आप यहाँ से डाउनलोड ticket यहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये डाउनलोड करने का ऑप्शन है, तो मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर चुकी हूँ, तो इसके लिए दोबारा देखिए प्लीज़ वेट दिखा रहा है, यानी ticket डाउनलोड हो रहा है और इसका लोकेशन भी दिखा दिया गया है। और ये पीडीएफ ticket डाउनलोड होकर के आ चुकी है, इस तरह से डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे आप ticket में पूरी डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पे पीएनआर नंबर, पीएनआर नंबर है ये। उसके बाद जो है यहाँ पे ये पीएनआर नंबर है। उसके बाद यहाँ पे जितना आपने अमाउंट पे करा था, जैसे हम ticket में देखते हैं ना उसी टाइप से पूरा का पूरा जो है ticket डाउनलोड होकर के ये पूरा पेमेंट है, पूरा ticket डाउनलोड होकर के आ चुका है। इसको आप सेव करके रख ले। और पैसेंजर की डिटेल्स यहाँ पे जैसे ये वेटिंग लिस्ट में गया है तो चारों का जो है सीट नंबर वेटिंग लिस्ट का लिस्ट का आ चुका है। जब मैंने बुकिंग करा था उस समय ये वेटिंग लिस्ट 204, 205, 206 और 207 है। तो काफ़ी सारे कैंसिल हो चुके हैं टिकट बुकिंग करने के बाद भी। इसके लिए अभी करंट स्टेटस ये है कि वेटिंग लिस्ट का 204 से 139 हो चुका है, 205 से 140 हो चुका है, 206 से 141 हो चुका है और ये 142 हो चुका है। तो ऐसे धीरे धीरे टिकट कंफर्म हो जाएगी, जैसे आगे के लोग कैंसिल कराते हैं तो वैसे कंफर्म हो जाती है। तो इसके लिए ये पीएनआर स्टेटस और सीट नंबर के साथ आ जाता है। यहाँ पे पीएनआर है जो आपको दिखा चुकी हूँ। तो इस तरह से आप इस ऐप का यूज़ करके अपना टिकट खुद ही बुकिंग करा सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हाँ फ्रेंड्स, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद फ्रेंड्स।